हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल reet designs में। तो आज मैं आपको डोरी लूप्स और लेस के साथ कुर्ती स्लिट्स का एकदम नया डिज़ाइन दिखाऊंगी। ये डिज़ाइन आजकल काफ़ी ट्रेंड में है, तो चलिए हम अपने इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ना मैंने ये सेम कुर्ती वाले फैब्रिक की एक पट्टी कट की है। ये पट्टी मैंने दो सवा दो इंच चौड़ी रखी है, ये देखिए। और लंबाई में ना जितने हमारी कुर्ती के स्लिट्स है उससे आपने पाँच इंच ज़्यादा लेनी है। आगे और पीछे के स्लिट्स को नाप के ना आपने चार पाँच इंच ज़्यादा ले लेनी है और इसकी उल्टी साइड पे ना ऐसे पेपर पेस्टिंग भी लगा लेनी है। अब हमने ना दोनों तरफ से ना इसे ऐसे आधा आधा इंच अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। ऐसे ना हमने दोनों तरफ से इसे फोल्ड करके प्रेस कर लेना है। अब हमने ना पट्टी का बिल्कुल सेंटर लेना है, बिल्कुल सेंटर। सेंटर से ना हमने एक तरफ से ऐसे पट्टी को घुमा लेना है और दूसरी तरफ से ऐसे इसका ट्रायंगल बना लेना है हमें पट्टी का। ऐसे पट्टी का ट्रायंगल बनाते हुए ना हमें इसके साइडों में ना लेस स्टिच करनी है। तो नीचे से लेके हम लेस को स्टिच करेंगे। तो मैं यहाँ पे ना ये ब्लैक कलर की लेस का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हमारी इस कुर्ती में ना ब्लैक कलर का प्रिंट है। लेस को ना इस तरीके से पट्टी के नीचे दबा के रखेंगे, पट्टी की बाहर की तरफ हमें लेस लगानी है और यहाँ पे ना आप रफ स्टिच के साथ इसे स्टिच कर लीजिए। ऐसे ही ना हमने लेस की किनारी को दबाते जाना और ऊपर की तरफ ना रफ स्टिच करते जाना है। तो फ्रेंड्स, मैं बहुत ही इजी टिप्स के साथ आपको ये डिज़ाइन बनाने बताती हूँ। ऐसा डिज़ाइन ना स्लिट्स का बिगनर्स भी आसानी से घर पे रेडी कर सकते हैं इस तरीके से। तो ये जो पट्टी हमने सेंटर से ऐसे फोल्ड की है ना, इसके भी साइडों में ना हमें ऐसे ही लेस को स्टिच कर लेना है रफ स्टिच के साथ ही। तो फ्रेंड्स, अगर आप बिगनर्स हैं तो धीरे से ना फिनिशिंग के साथ लेस को यहाँ से घुमाएं और किनारी की सिलाई के साथ इसे स्टिच कर लें। तो फ्रेंड्स, मेरे ऐसे ही डिज़ाइंस देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को Subscribe ज़रूर करें, साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ऐसे हमने ना लेस के साथ अपनी ये पूरी पट्टी को रेडी कर लिया है। अब हम इस पट्टी को ना अपनी कुर्ती के स्लिट्स के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो कुर्ती के घेरे और स्लिट्स को ना हमने पहले से ही फोल्ड करके रेडी कर लेना है। आप यहाँ पे रफ स्टिच भी कर सकते हैं दोनों को फोल्ड करके। अब हमने अपनी कुर्ती को ऐसे सीधा करके ही रखना है और पट्टी को ना इस तरीके से ऐसे यहाँ से ना थोड़ा सा फोल्ड करते हुए अपने स्लिट्स के ऊपर रखेंगे, ऐसे बिल्कुल किनारी पे रखेंगे। कुर्ती और पट्टी को ना बिल्कुल बराबर रखना हमने यहाँ से किनारी से, और यहाँ पे ना बिल्कुल किनारी की सिलाई लगाते हुए ना इस पट्टी को स्टिच कर लेना है कुर्ती पे ऐसे। और ये डिज़ाइन ना स्लिट्स का ऐसा है, आप इसे अपनी पुरानी कुर्ती पे भी तैयार कर सकते हो, उसे भी एक डिज़ाइनर लुक दे सकते हो। तो फ्रेंड्स, मेरे ऐसे ही खूबसूरत डिज़ाइंस देखने के लिए ना मेरे Facebook पेज को फॉलो कर लीजिए। मैं हर रोज़ एक नई वीडियो Facebook पे भी डालती हूँ।
तो ये देखिए, ये कोना आ गया हमारे स्लिट्स का। तो जैसे मैंने आपको बताया था ना कि हमें पाँच छः इंच पट्टी ज़्यादा लेनी है, तो वो इस तरीके से स्लिट्स के ऊपर तक आ जाएगी ये पट्टी ज़्यादा वाली, ठीक है। अब हमें ना यहाँ पे डोरी लूप भी स्टिच करने हैं, तो उसके लिए ना मैंने ब्लैक कलर की ही डोरी के लूप्स ना पहले से ही कट करके रख लिए हैं। तो ये मैंने डोरी से दो दो इंच के पीसीस कट किए हैं। अभी हमने ना यहाँ पे डोरी लूप स्टिच करने हैं, तो पहले यहाँ तक किनारे की सिलाई लगा लेते हैं, यहाँ तक। तो अब हमने ना स्लिट्स के ऊपर कोने से ही डोरी लूप स्टिच करना शुरू करना है। तो ऐसे एक डोरी का ना लूप बना के ना इस तरीके से अपनी पट्टी के नीचे रखेंगे ऐसे, और यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे किनारे की ही। अब हमने आधे इंच का गैप लेना है और अगले डोरी लूप को भी ना उसी तरीके से ऐसे रखना है पट्टी के नीचे, और यहाँ पे भी सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे एक साइड पे ना हमें तीन डोरी लूप स्टिच करने हैं। एक और डोरी लूप ऐसे ही लगा लेते हैं आधे इंच के गैप पे। तो एक तरफ हमने ऐसे तीन डोरी लूप स्टिच कर लिए। अब हमें दूसरी तरफ भी डोरी लूप स्टिच करने हैं, वो इनके सेंटर सेंटर में हम करेंगे। इस तरीके से पहला डोरी लूप हम ऊपर ही रखेंगे ऐसे, और यहाँ पे भी सिलाई लगा लेंगे। अपनी सिलाई को ना हमने यहाँ से घुमा के दूसरी तरफ कर लेना है। और ये जो डोरी लूप था ना पहले वाला, इसे हमने ना ऐसे, उसे ना हमने ऐसे बाहर की तरफ निकाल के सिलाई लगानी है। तो ऐसे ही ना हमें इस तरफ भी तीन डोरी लूप स्टिच कर लेने हैं दूसरे डोरी लूप के बिल्कुल सेंटर सेंटर में। ध्यान रखें जो दूसरी तरफ वाला डोरी लूप है ना वो हमारा पट्टी के नीचे ना आए, उसे आपने ना पहले ही उस तरफ कर लेना है। तो ये जो डोरी लूप हमने स्टिच किए हैं ना ये ऐसे आ जाएंगे, एक इस तरफ आएगा और एक उस तरफ। अब हमें ना यही वाली पट्टी को ना बिल्कुल अपने स्लिट्स के साथ साथ स्टिच कर लेना है नीचे तक। तो इस तरफ भी ना नीचे से हमने पट्टी को ना ऐसे फोल्ड करके ना घेरे के साथ बिल्कुल मिला के रखेंगे बराबर करके, और यहाँ पे भी किनारे की सिलाई ऐसे ही लगा लेंगे। और यहीं से ना हमने अपनी सिलाई को दूसरी तरफ घुमा लेना है लेस वाली तरफ। और यहाँ पे भी ना हमने लेस की बिल्कुल किनारी किनारी पे सिलाई लगा लेनी है। और जो रफ स्टिच हमने पहले की थी ना लेस को स्टिच करते हुए, उसे हमने बाद में खोल देना है। तो यहाँ से भी ना हमने अपनी सिलाई को दूसरी तरफ घुमा लेना है और दूसरे स्लिट्स पे भी ना ऐसे ही लेस की किनारी पे सिलाई लगा लेनी है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना खूबसूरत हमारा ये कुर्ती स्लिट्स का डिज़ाइन बन के रेडी हुआ है। तो अब हम इन डोरी लूप्स के बीच में ना एक एक पर्ल स्टिच कर देंगे। तो ये वाले पर्ल ना मैं यहाँ पे सुई धागे के साथ स्टिच कर दूंगी डोरी लूप के बिल्कुल बीच बीच में ऐसे। तो अभी मैं आपको ना अपने सारे पर्ल यहाँ पे स्टिच करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारे डोरी लूप के बीच में ना हमने ऐसे पर्ल स्टिच कर दिए हैं और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये कुर्ती स्लिट्स का डिज़ाइन बन के तैयार हुआ है। तो ये इसकी ना कुर्ती की बेल स्लीव हमने ऐसे रेडी की है लेस लगा के। तो आप सबको कैसा लगा मेरा ये कुर्ती के चाक का डिज़ाइन? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.